Good morning, welcome to our intellectual quality और लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो हम अपने Weekly current affairs सीरीज की ओर आगे बढ़ते हैं। उससे पहले कुछ मोटिवेशनल कोट्स के बारे में जानेंगे। जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जब मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है सफलता जो वक्त और हालात पे रोया नहीं करते। इसलिए किसी भी चीज़ पर आप सेक्रीफाइस मत करिए, किसी भी चीज़ पर आप रोइए मत, निरंतर प्रयास करते रहिए, सफलता एक दिन अवश्य मिलेगी। तो इसी के साथ हम अपने Weekly current affairs सीरीज की ओर आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइएगा, यहाँ पे आपको सारे पीडीएफ प्रोवाइड होंगे हमारे यूट्यूब सेशंस के। तो चलिए 12 मई से लेकर 18 मई 2024 के सारे Current Affairs को डिटेल में कवर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। क्वेश्चन नंबर वन, भारतीय सेना की त्रिशक्ति कोर ने हाल ही में ऑपरेशन सद्भावना कहाँ आयोजित किया है? तो राइट आंसर होगा सिक्किम। सिक्किम में हाल ही में इंडियन आर्मी के द्वारा एक ऑपरेशन को लॉन्च किया गया, उस ऑपरेशन का नाम है सद्भावना। अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चंस आते हैं कि हाल ही में भारतीय सेना के किस कोर के द्वारा ऑपरेशन सद्भावना को शुरू किया गया, तो राइट आंसर आपको लगाना होगा त्रिशक्ति कोर के द्वारा भारतीय सेना के अकॉर्डिंग ऑपरेशन सद्भावना सिक्किम में आयोजित किया गया। तो ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को याद रखना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू की ओर। हाल ही में लॉन्च किया गया भारत का क्रांतिकारी जनरेटिव चैटबॉट प्लेटफॉर्म कौन सा है? तो राइट आंसर होगा हनुमान। हनुमान एक इंडिया का रेवोल्यूशनरी जनरेटिव चैटबॉट है जिसमें पूरी तरीके की जानकारी आपको दी जाएगी। जिस तरीके से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एक चैट जीपीटी के नाम से आया था, उसमें आपकी सारी जानकारी उपलब्ध थी, उसी तरीके से हमारा भारत का रेवोल्यूशनरी जनरेटिव चैटबॉट प्लेटफॉर्म का नाम है हनुमान, जिसमें आपको सारी जानकारी उपलब्ध करवाई जाएगी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। बीएसएनएल ने हाल ही में पूरे भारत में फोर जी सेवाएं सब कब शुरू करने की घोषणा की है? तो राइट आंसर होगा अगस्त। अगस्त महीने में भारत संचार निगम लिमिटेड, ये एक गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन कंपनी है जिसका नाम है बीएसएनएल, जिसने हाल ही में अनाउंस किया है कि वो फोर जी सेवाओं को लॉन्च करने वाली है अगस्त के महीना में। पूरे भारत में अगस्त के महीने में बीएसएनएल के द्वारा फोर जी सेवाएं को शुरू की जाएगी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। जेम्स एंडरसन, जिन्होंने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की, वो किससे संबंधित रखते हैं? तो राइट आंसर होगा इंग्लैंड। इंग्लैंड के प्लेयर जेम्स एंडरसन ने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है। तो सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा कि जेम्स एंडरसन इंग्लैंड के प्लेयर है, और साथ ही साथ आपको ये भी फैक्टर्स याद रखना होगा कि जेम्स एंडरसन फास्ट बॉलर के रूप में जाने जाते हैं। तो इन्होंने हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की। तो ये फैक्टर्स याद रखना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर।
हाल ही में केंद्र सरकार ने ड्रोन दीदी पायलट प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर होगा महिंद्रा और महिंद्रा कंपनी के साथ। महिंद्रा और महिंद्रा कंपनी के साथ हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने साइन किया है एक एग्रीमेंट। इस एग्रीमेंट के तहत ड्रोन दीदी पायलट प्रोजेक्ट को शुरू किया जाएगा, जिससे हमारी जो बहनें हैं उनको इस फील्ड में बढ़ावा दिया जाएगा। इसलिए इस प्रोजेक्ट का नाम ही रखा गया ड्रोन दीदी, जो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी के साथ एक एग्रीमेंट के मामले में साइन कर कर इस प्रोजेक्ट को शुरू किया गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर, हाल ही में किस राज्य ने मंदिर में कनेर के फूलों के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो राइट आंसर होगा केरला। केरला गवर्नमेंट ने हाल ही में बैन किए हैं use of Kaner flowers in temples. जितने भी मंदिर है उनमें कनेर के फूल को चढ़ाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। इसके पीछे की वजह क्या है कि कनेर का फूल एक प्रकार का विषैला फूल होता है जिससे विष निकली जाती है और इसी के माध्यम से वहां पर मौत को देखी गई। तो ये कनेर का फूल को उपयोग करने से लिए केरल गवर्नमेंट के द्वारा बैन किया गया कि वो लोग मंदिरों में कनेर का फूल का यूज ना करें। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। हर साल दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस कब मनाया जाता है? तो राइट आंसर होगा बारह मई। बारह मई को हम लोग हर वर्ष इंटरनेशनल नर्स डे सेलिब्रेट करते हैं पूरे विश्व में। तो सबसे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये देखा जाएगा कि इंटरनेशनल नर्स डे हम लोग हर वर्ष बारह मई को सेलिब्रेट करते हैं, किसके याद में? तो नाइटिंगल फ्लोरेंस के याद में हम लोग, नाइटिंगल फ्लोरेंस के याद में हम लोग हर वर्ष इंटरनेशनल नर्स डे सेलिब्रेट करते हैं बारह मई, और इन्हीं को कहा जाता है लेडी विथ लैम्प। तो ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स को याद रखना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की ओर। हाल ही में पहली पेशेवर अंतर्राष्ट्रीय पिकल बॉल लीग कहां आयोजित करने की घोषणा की गई? तो राइट आंसर होगा इंडिया में। इंडिया में पहली बार professional international pickle ball league का आयोजन हमारे भारत देश में होने वाला है। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। हाल ही में उनतीसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो राइट आंसर होगा कामी रीता शेरपा। कामी रीता शेरपा ने उनतीसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का विश्व रिकॉर्ड बनाकर अपने ही रिकॉर्ड को तोड़ दिया। इन्होंने अट्ठाईस बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की और उनतीसवीं बार फिर से माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर अपना ही रिकॉर्ड को तोड़कर विश्व का रिकॉर्ड बना लिया है। उनका नाम है Kami Rita Sherpa ji. Next question number ten की ओर। हाल ही में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2024 कब मनाया गया? तो राइट आंसर होगा ग्यारह मई। ग्यारह मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे 2024 के रूप में सेलिब्रेट किया गया। तो ये सेलिब्रेट करने का रीजन ये था कि हमारे भारत के अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री के दौरान उन्होंने नेशनल टेक्नोलॉजी डे के रूप में घोषणा की थी कि हम लोग हर वर्ष 11 मई को सेलिब्रेट करेंगे। तो इसी दिन से हम लोग नेशनल टेक्नोलॉजी डे के रूप में शुरू करने लगे और 11 मई को हर वर्ष हम लोग नेशनल टेक्नोलॉजी डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। हाल ही में पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय पुरुष पहलवान कौन बने हैं? तो राइट आंसर होगा अमन शेहरावत। अमन शेहरावत हाल ही में फर्स्ट इंडियन मेल रेसलर बने हैं जिन्होंने क्वालिफाई किया है पेरिस ओलंपिक 2024 का, जो आयोजन होने वाला है पेरिस में ओलंपिक मैच। इसी ओलंपिक मैच के दौरान हमारे पहले भारतीय मेल रेसलर अमन शेहरावत ने क्वालिफाई किया है पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 की ओर। हाल ही में चाड के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया? तो राइट आंसर होगा इड्रिस देबी। इड्रिस देबी को हाल ही में प्रेसिडेंट ऑफ चैड का नियुक्त किया गया। तो अगर इंटरनेशनल न्यूज के माध्यम से हमें ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि प्रेसिडेंट ऑफ चैड के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया, तो इड्रिस देबी को। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 की ओर। हाल ही में माताओं के सम्मान में माता तीर्थ औसी उत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो राइट आंसर होगा नेपाल। नेपाल में हाल ही में माता तीर्थ औसी उत्सव का आयोजन किया गया। यह पूरी तरीके से हमारी माता पे सम्मानित फेस्टिवल है जिसे नेपाल में सेलिब्रेट किया गया। तो ये interesting facts exam point of view से याद रखना होगा, क्योंकि फेस्टिवल्स के माध्यम से डायरेक्ट क्वेश्चंस देखे जाते हैं कि माता तीर्थ औसी उत्सव कहाँ पे सेलिब्रेट किया गया, तो नेपाल में इसे सेलिब्रेट किया गया। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 की ओर। हाल ही में आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 के लिए श्रीलंकाई टीम का आधिकारिक प्रायोजक कौन बना है? तो राइट आंसर होगा अमूल कंपनी। हमारे भारत का अमूल कंपनी जो पूरी तरीके से मिल्क प्रोडक्ट पर बेसिस है, इसी अमूल कंपनी ने स्पॉन्सर्स, ऑफिशियल स्पॉन्सर्स के रूप में श्रीलंका के टीम के लिए इन्होंने ऑफिशियल स्पॉन्सर्स के रूप में काम करने के लिए साझेदारी की है। किसके टीम के साथ? तो श्रीलंका टीम के साथ for the ICC men's T twenty world cup 2024 के लिए। तो यहाँ पे आपको ये भी फैक्टर्स याद रखने होंगे कि ICC men's T twenty world cup का आयोजन कहाँ पे होने वाला है, तो वेस्ट इंडीज और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में इसका आयोजन किया जाएगा। और इसी के दौरान आपको ये भी फैक्टर्स याद रखने होंगे कि ICC men's T twenty world cup का एम्बेसडर के रूप में किन्हें बनाया गया, तो ब्रांड एम्बेसडर उसैन बोल्ट है एक, जो वेस्ट इंडीज के ही प्लेयर है, और साथ ही साथ हमारे भारत से युवराज सिंह को भी बनाया गया है ब्रांड एम्बेसडर के रूप में। तो ये इंटरेस्टिंग फैक्टर्स को याद रखना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 की ओर। हाल ही में ईदा शीशा नोंगरांग को किस राज्य की पहली महिला पुलिस महानिदेशक नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर होगा मेघालय। मेघालय ने पहली बार ऐसा किया है कि उन्होंने फर्स्ट वुमेन डीजीपी के रूप में नियुक्त किया है ईदा शीशा नोंगरांग जी को। ईदा शीशा नोंगरांग जी आईपीएस अधिकारी है, इनको हाल ही में मेघालय के पहली वुमेन डीजीपी के रूप में नियुक्त करने वाला स्टेट मेघालय बन चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। हाल ही में साहित्य अकादमी फेलोशिप से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर होगा रस्किन बॉन्ड। रस्किन बॉन्ड जी एक फेमस ऑथर है इंग्लिश के, इनको हाल ही में साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया। तो ये फैक्टर्स याद रखकर चलना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 की ओर। हाल ही में यूनेस्को द्वारा मेमोरी ऑफ द वर्ल्ड एशियाई Pacific regional register में किसे शामिल किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा Panchatantra, Ramcharitmanas, Sahridaya Lokalokan. According to option all of the above. हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव। आपको ये फैक्टर्स याद रखने होंगे कि यूनेस्को के द्वारा पहली बार memory of the world Asia Pacific regional registers में तीन नामों को नियुक्त किया गया। तो राइट आंसर हो जाएगा पंचतंत्र, रामचरितमानस और सहृदय लोकालोकन को। तो ये फैक्टर्स याद रखना होगा कि memory of the world Asia Pacific regional register में यूनेस्को के द्वारा इन तीनों को ऐड किया गया। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। हाल ही में चंद्रमा पर पहली रेलवे प्रणाली फ्लोट बनाने की घोषणा किसने की है? तो राइट आंसर होगा नासा। नासा जो एक यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, जिसे हम लोग नासा के नाम से जानते हैं, इसी के द्वारा पहली बार ऐसा होने वाला है कि रेलवे प्रणाली के रूप में फ्लोट, जिसका नाम दिया गया है, चंद्रमा पर फर्स्ट रेलवे सिस्टम्स को डेवलप करेगा नासा के द्वारा, उसका नाम दिया गया फ्लोट। तो ये सारे फैक्टर्स याद रखकर चलना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। हाल ही में ठंडे लावा की विनाशकारी बाढ़ से कहां जान माल की व्यापक क्षति हुई है? तो राइट आंसर होगा आइसलैंड। आइसलैंड में हाल ही में देखा गया डिवास्टेटिंग फ्लड, जो पूरी तरीके से विनाशकारी बाढ़ थी, जिसमें ठंडे लावा निकले वोल्केनो से और उसी तरीके से वहां के आसपास के लोगों में काफी ज्यादा क्षति हुई, वहां पे काफी ज्यादा मौतें भी हुई। तो आइसलैंड में ये देखा गया, वहां पे एक डिवास्टेटिंग फ्लड आने की वजह से वहां की स्थिति काफी हद तक नुकसान हो चुकी है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। हाल ही में भारत के पचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर का खिताब किसने जीता है? तो राइट आंसर होगा श्याम निखिल। श्याम निखिल ने हाल ही में एट्टी फिफ्थ चेस ग्रैंड मास्टर के रूप में हमारे भारत के एट्टी फिफ्थ चेस ग्रैंड मास्टर के रूप में नामित हुए हैं। उनका नाम है श्याम निखिल जी, जो हमारे भारत के पचासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर का खिताब जीतकर अपना इतिहास में नाम को दर्ज करवा लिया। तो चलते हैं अपने Weekly current affairs सीरीज के लास्ट क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। हाल ही में विश्व महिला टेबल टेनिस एकल रैंकिंग में शीर्ष 25 में जगह बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? तो मनिका बत्रा। मनिका बत्रा जी कहाँ से बिलोंग रखती है? तो दिल्ली से बिलोंग रखती है और इन्होंने हाल ही में फर्स्ट इंडियन फीमेल प्लेयर के रूप में नामित हुई है, जो पूरे वर्ल्ड में 25 टॉप 25 लिस्ट में शामिल हुई है, वो भी वर्ल्ड के women's table tennis single ranking में। इनका पोजीशन क्या कौन सा था? तो ट्वेंटी फोर्थ इनका पोजीशन था। आपको ये भी फैक्टर्स याद रखने होंगे और साथ ही साथ आपको ये फैक्टर्स याद रखकर चलने होंगे कि हमारी पहली भारतीय फीमेल प्लेयर जिन्होंने टॉप 25 में जगह को बनाया पूरे वर्ल्ड के women's table tennis single ranking में, उनका नाम है मनिका बत्रा जी। तो ये सारे फैक्टर्स यहाँ तक याद रखना होगा। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए thank you so much guys. Video को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि और भी कंटेंट आपके पास पहुंच जाए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।